लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और पंडितों को निकाल बहुत करो मिस्टर अफसर यह सारे प्रूफ तुम्हारे अगेंस इंडिया ने हमें बेजा है कि तुम्हारा कंट्री कश्मीर में डर्रीजम पहला रहा है लेकिन सर आप तो अच्छी तरह से जानते हैं कि कश्मीर को तोड़ने का खाब हम 1947 से देख रहे हैं और खुदा की कसम उस मुल्क ने बंगला देश बना कर हमारे सीने में बदले की आग बर दी है कल तक ये बात सिर्फ हम को पता था मगर आज हूरा वर्ड को मालुम हो गया है हम पर प्रिशर आ रहा है कि तुम्हारा कंट्री को एक तरहरीस कंट्री डिक्लियर किया जाए अगर ऐसा हुआ मिस्टर अफजल तो हम तुम्हारा कंट्री को हिल्प करना बंग कर देगा ये आप क्या कह रहे हैं सर हमने तो आप ही के भरों से दुश्मनी मोल ली थी अगर आपने ऐसा किया तो हम तो बर्बाद हो ही जाएंगे और आपका भी कश्मीर में फौजी अड़ा बनाने का प्लैन अदूरा रह जाएगा आप फिक्र मत कीजे सर मेरे पास एक और प्लैन है हिंदुस्तान का एक बहुत खतरनाक मुझरिम है जगराज जो इस वक्त वहां से फरार है लेकिन उसके जर्म और गुनाहों की जड़े हिंदुस्तान के हर शहर में फैली हुई है वहां के कितने ही लीडरों की तक्दीरें वो बनाता और बिगारता है वो हमारे लिए बहुत ही काम का आदमी साबित हो सकता है लेकिन वो इस वक्त भे कहां यह तुम क्या कर रहो? यह इंडिया का एक स्पाय है तनखाँ जरूर यह उनसे लेता है लेकिन काम हमारे लिए करता है गांधी के देशवाले इसे घास पूस खिलाते है और इसे शौक पकरे खाने का है जो हम बोरा करते हैं क्योंकि इसने हमारी जान बचाई थी ओके मिस्तर चैकराज, ओके हम तुम से साउदा करना चाहते हैं बट अखेले में अब बोलो क्या चाहते हो हम कश्मीर को इंडिया से जुदा करना चाहते हैं ताकि तुम वहाँ हुकूमत कर सको और तुम वहाँ अपना फाजी अड़्दा बना सको उसी तरह मैं भी वहाँ अपना हेटकोर्टर बनाना चाहता हूँ ताकि इंटरपोल मेरी तरह वाँक उठा के भी न देख सके ओके हमें मन्जूर है इंडिया को कैसे डिवाइट करोगे इंडिया आज सारा हिंदुस्तान थर्म और मजभ के पारूद पर टिका है एक जूदी सी चिंगारी लगाने की जरूगत है लेकन भाई इस चिंगारी से पूरे हिंदुस्तान को आग लगाने के बदले हमें क्या मिलेगा सिर्फ कश्मीर में एक छोटा सा अड़ा सोगा इंडिया ने अंग्रेजों को क्या दिया था बिजनिस करने के लिए एक छोटा सा अड़ा और अंग्रेज इंडिया के मालिक बन बैठे समझ गया भाई कभी मत भूल डिवाइड एन रूज अट्टे पे बैठ कर इधर हिंदू मुसल्मान का दंगा कराएंगे और उदर सिया सूनी का पव्ला इससी लिए मैं तुझे इंडिया भेज रहाँ गोगा जितना बला तंदा उतना बला दंगा क्वार्नुणणणणा हुआ है है अहुआ हुआ है है इस जो अधिनों कि नभी यस्व यह गणी नहीं हुआ है कि दो चार ना यह के वार बरदाश नहीं हुआ चिस्तम इस ते दोचा नबाट के वह बारतार नहीं नहीं हूं इसने अंग्रेजों की सेकड़ों लाठिया खाई है मगर उन लाठियों में और हिल लाठियों में एक फर्थ सरूर है कि अंग्रेजों की लाठिया जिस्न पर पड़ा करती थी और तुम्हारी लाठिया सिदे दिल पर पड़ती है बादो एक दूसरे काखून दो गड़ालें दूसरों के सर और बतादो सारी दुनिया को कि मुल्क के दो टुकड़े होने के बावसूत हमने कोई सबख आजल नहीं किया अरे हम लोग गुलाम रहने के आदी है हमें आजादी रास्त नहीं आती मुल्क की एक तारास्त नहीं आती अरे चलाओ लाठिया रुक जो गए चलाओ लाठिया लेकिन बाबा हिंदूओने हमारी मजजी तोड़ी है हमारे भी तो कई मंदिर तोड़े गए है बाबा तुम कौन हो हिंदू कुनर जन को मानते हो न अगर तुम्हें यह पता लग जाए कि तुम पिछले जनम में मुसल्मान थे तो क्या आज अपना धरम बदल कर मुसल्मान हो जाओगे नहीं क्यों कि तुम्हारे लिए जो आज है वही सच है और निया जिस मस्जद के लिए तुम खून बहाने के लिए आए हो कभी गए थे वहाँ सालों से वहाँ कोई नमास तक अदा करने के लिए नहीं गया और उसी के लिए कटले आम खून खराबा अरे सच तो यह है कि ना तुम्हें मस्जद से महबत है और ना तुम्हें मंदर से प्यार तुम लोग तो वह भटके हुए इंसान हो जिनका सहारा लेकर शैतानी अपना खेल खेल आएंगे लेकिन हमारे लिडर नों से जिहाद कहते हैं और हमारे लिडर इसे घर्म्यूत कहते हैं या Gotcha अर्यें और उपने ने इंसान बनाये था जिस दुन्यंशन निया में इंसानएत रह सके मुहुपप Always लेकिन कुछ मौट्रने नेदां के भियकवे में आकर अर्येक तब लोगों ने उसकी अन्माने कहीं हमक्राना रियू हो पुछ नेता गुली नहीं खाते नहीं खाते वो गुली वो रिश्वत खाते हैं तलाली खाते हैं यहां तक की जानवरों का चारा तक खा जाते हैं ऐसे लोगों के बहकावे में आकर तुम लोग एक दूसरे का गला काड रहे हो दिक्कार है तुम लोगों पर दिक्कार है इस देश की मिट्टी को शहीदों ने अपने खून से सीचा था जो हिंदू भी थे और मुसल्मान भी क्या धर्म और मजभब के नाम पर तुम लोग उनकी दी हुई कुर्बानी को बाच सकते हो बाबा आपने शहर को बहुत बड़ी बर्बादी से बचा लिया है महादेव अगर देश का हर नेता तुम्हाई तरह सोचने लगे न तो हिंदूस्तान में होन की नहीं दूद की नदिया बहने लगें हाजी शाब हाजी शाब हाजी शाब हाजी शाब हाजी शाब जब उसी आज में खुद का घर जल गया, तो बर्दाश ने कर सका। हाजी साब, आज मैं आपके साब ने सचाई पेश करने आया हूँ। जिन लोगों ने बाम ब्लास किया, उन में से एक मैं भी हूँ। लेकिन ये सारे काम करवाने वाला आप ही का खास शागिर्द महादेव है। बोल, तुझे यहाँ भेजने की किस की चाल है। किसी की नहीं हाजी साब, किसी की चाल नहीं है। मैं तो खुद अपनी चाल का शिकार हो गया हूँ। तो खुद अपना घर बरबाद कर बैठा हूँ। मेरा इकलोता बच्चा, इस दंगे में मारा गया। अब रिदेगी में चीने का कोई मकसद ही नहीं रहा। यह क्या क्या तुमने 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 जहर पी लिया। ताजी साब, आप शायद आपको मेरी बात पर जकीना हैगा। ताजी साब, इसमें, इसमें महादेव के खलाब सबूत रहा। इसे रोकिए, इसे रोकिए, वहना वो जेश को बरबाद तुमने। च 이ंने लुमने आपकाût में तुम अगुमने टरatifन बंटर्णीं अगल क्या ऐार अभां इसना रेख़ती दर्णाम ओक अटरेख़त अ हमत没有 सिंधर भां, आपकॉछ मुझे तुमसे कोछ जरूरी बातें करनी है। क्या बात है। मुझे तुमसे अकेले में बातें करनी है। आये। सरु तुम लोग आप। दॉइवर को सिकरोडी के साथ भेज दू। लेकेर हाज बाद़ो गाड़ी को अन चलाएगा। प्लड़ी मैं चलाओंगा ठीक है को पेठी हाजी बाबा कि आप बहुत परेशान नजर आ रहे हैं शहर में दंग एकिसने करवाय था मैं पूस्ता हो की शहर में बंबलास्क ने करवाय था हाजी बाबा मैं नहीं जानता मैं पूस्ता हो कि शहर में बंब ब्लास किस ने करवाया था मुझे नहीं मालूँ मैं पूस्ता हो कि दंगा करने में किस का हाथ था बाबा मैं मैं सत बता रहा हूं मुझे कुछ नहीं मारूँ हाजी बाबा हाजी बाबा दंगा मैंने करवाया दे रामजादे, मेरे साथ इतना बड़ा धोखा, चीफ मिनिस्टर बनने के लिए तू ने इतनी मासूम जंदिया ले ली, भाई-भाई के दिल में नफ़त पैदा करने की कोशिच की, तू नहीं जानता, इस देश की मिट्टी धोखे बाजों को पार्दार नहीं करते हैं। मादेव, अगर ये देश कांधी पैदा करता है, तो उसे खतम करने वाला भी यहीं पैदा होता है। मादेव, तरे उनावका गच्छा चिठा, तो मुल्तों की शक्ति में अपने एक खास आथमी के पास रख चुलाएं। मेरी नौत की खबक मिलता ही, तो तेरा पार्दा पाष्ट कर देगा। हाज बाब कैसे हैं अब? सर, अगर इन्होंने 48 घंटे निकाल दिये, तो समझ दीजे, खत्रा टल गया है। डॉक्टर, उन्हें किसी भी हालत में बचाना होगा, किसी भी हालत में। सर, हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं। सर, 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 सर शेहर में तरह तरह की अफ़वाएं फैदा जा रही हैं। कुछ लोगों ने ये बात पहला दी है का बाबा को मारने वाले हिंटू है। जिसकी वज़त से लोगों में बहुत गर्मी है, दंगा कभी भी भी भड़क सकता है। स्पी, अब फैद पहलाने वालों को फोराँ अरेस करो। ओके सर। डॉक्टर, आप स्पी सहाब कमिशनर साब के साथ जाकर एक प्रेस रिलीज दीजिए। और कहें कि ये महजय का हाथसा था। बाबा, खतर से बाहर है। ओके सर। ओके सर। बाब, नहां सब ठीक है। तो महाजी बाबा से मिलने जुले वालों पर नजर रखो ताकि हम उस आदमी तक पहुंशकें जिसके पास सबूतों की फाइल है। बाब! बाब! बाब, बाब, लो बाब बाब, बाब!! हरामी साला डिब्बे वाला, फो कट में मेरे मुझे गाली निकलवाता है, कैसा मस्ती में जारे लाए हलकत, ना शकल ना अकल, ले दे के बस एक साइकल, उसी पे सांड के माफिक बैठा, दुनिया भर को डिब्बा पहुचाता है, और अब उनको दिन रात जलाता है. जलत मुशाफिर मोली यृ यृ पिंजरे मालि मुनिया चलत मुशाफिर हमका नो करें हमको लो भी रिख जाल के भाई कॉन अरे पहले बुजावात हो अरे हम अखब है बिरम लाही ओल्ड़ भाई तो आप है कौन हम तो नहीं पहचानत हो नहीं हमतोरी जोधा बाई जोधा बाई ए मुगले आजब अभी जास्ति नाटक नाइब चास्ति नाटक नाइब अब कर लेगे अपने पाई कुकु अरे काहें घर ले जाए हम तो कुवारे हैं का अब बसाने की चाल है जूट बोलत है यह और अब कहो कभी देखा तक नहीं अब कहो कभी देखे तक अब कहा हम का हाथ मतलगाना है हावलदार साहिप कल रात हम से चुम्मा मांगे रहे और हमनंकार कर दुदिये तब से खाफा है जूट चलो गुझ्सा ठूख दो जितना चाहेचूमा लेलो और घरचलो लेलो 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 का अनेयां पर नी करों का निशान बतावत हैं जो बच्पन मा मा जाने और ज़वानी मा जौरू का का? क्यूं बताए देँ बताए। कहा नाम ही तोहार। गोविंदा। और तोहार। चंकी, अरे आखे का है दिखाए वो थो चंकी मंपी, खाली-पिली-फोर्कट में आदा गंटा ख़राप किया, कोविंदा, चंकी, गोविंदा, मम्मी, मम्मी, कहा है? कहां अरे तुम लग यहां क्या कर रहे हैं ममी ममी आंटी में है ना यह लाली पाप की बदले अंकल को अब्बू कहने को बोला थो हमने बोल दिया कि सौरी यह बच्चे बड़े नटखट है चौकलेट के लिए कुछ भी कर सकते हैं चलो बच्चों अरे हट देखा लोगो इस चुड़ेल को किया जमाना आगया है अरे इससे देखकर तो हम भी दोगा खागे थे अरे कैसी लड़की है क्या लड़की है अरे किसी शाने ने का ह प्यार और मारवारी में सब चलता है अरे अकबर वो तो अपने का दिल तेरे पर आ गया वे पर ना पुन इस लंबू को भी आक मारे ना तो वो भी फिसल के गिर जाए अरे लंबू फिसल सकता है हम ना ही हम अकबर है कि अ कि अ कि अ कर दो कि अ कए झाल झाल ये मौसम है रंग भी रंगा ये मौसम है रंग भी रंगा करोंगी जब के दंगा आज नहीं छोड़ोंगी तुझको लोंगी प्यार का पंगा ये मौसम है रंग भी रंगा करोंगी जब के दंगा आज नहीं छोड़ोंगी तुझको लोंगी प्यार का पंगा अरे हम काशी का अगबर हूँ का अरे हम काशी का अगबर हूँ पहती है जहां पे गंगा खाट खड़ी कर दू उसकी जोले का हमसे फंगा अरे हम अरे हम अरे हम अरे हम अरे हम प्यार नहीं करता तू मुझको तू है आजम नम मुना आरे你要 अरे प्यार नहीं करता तू मुझको तू है आजम नमूना मदा צרी आता है, जब कलवा में लग जाए चूना समझ ले जुझ से में है भाईया, समझ ले हाँ समझ ले से में है भाईया, जब खैनी को पाके डोड़के रख देगा जोरी तेरे नकरे गेटा के ये मौसम है रंग विरंगा करोंगी जंके दंगा आज नहीं छोड़ोंगी तुझको लोंगी प्यार का पंगा पर तेरा जादू नहीं चलेगा संजीगा तेरा जादू नहीं चलेगा निम्बुआ नहीं चड़ो पर प्यार की भासा हम ना समझू पीछा हम राच छोड़ो अरे जा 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 इन आखों में लगानिया है तेरे नाम का कजरा इन आखों में लगानिया है तेरे नाम का कजरा छेल भबल बान देगा किस दिन इन चुल्पों में कजरा अरे आ, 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 अरे चा, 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 हम काशी का अगबर हूँ, हाँ, हम काशी का अगबर हूँ, बहती है जहाँ पे गंगा, खाट खड़ी कर दूँ, उसकी जो लेगा हमसे पंगा, अरे चा, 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 अरे चा, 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 खट ये मौसम है रंग विरंगा ये मौसम है रंग विरंगा करूंगी जंके दंगा आज नहीं छोड़ूंगी तुझको लूंगी त्यार कपंगा जब बाबा गाड़ी पर कड़ी निजर रखी अभी तक कोई आया नहीं आएगा ज़रूर आएगा जिसने भी आठीक से पड़ी उस गाड़ी को बाहर से जहाँ समगल किया है और कभी न कभी ज़रूर आएगा और जब वाएगा तो हम उसे रंगे हाथों गिर्फ़तार कर लेंगे जिसने पर कड़ी पर सिर्फ एक गड़ी हाथ आगई तो जन्जीर बन जाएगी पर देश को तबाह करने वालों की तबाही शुरू हो जाएगी पेलट वो घड़ी चादा दूर नहीं हुआ पर आएगा हुआ हुआ। स hp , अंढू अज़ मलं कि अज़ ऑर कि अज़ी प्झेट कैने अज़ी फग मा कैने अज़ी ļह कर दो है। अँ दया रहा है धब है यह आजकल की लड़की आपने आपको संभाल नहीं पाती, घर क्या संभालेंगे? अनीता थैंक यू यह क्या कर रहे हैं आप लोग? लिफ्ट ले रहे हैं ओ माडम, लिफ्ट ली नहीं चाहती, लिफ्ट मांगी जाती है जी नहीं, लड़की होने का यही तो एक एडवांटेज है हमें कुछ मांगना नहीं पड़ता, सब कुछ अपने आप मिल जाता है कमों आप अरे-अरे, हम पहले ही डांस ज्योसर से ठके होया है और क्यों डांस करवा रहे हो, ऐसे में क्या आफ़त आ गई? आफ़त नहीं मैडम, मेरे ससुलाल वाले क्या, ससुलाल वाले? मगर वो तो पुलिस है यही तो मेरी शादी करवाना चाते है पुलिस वालों को तुम्हारी शादी से क्या लेना देना? लेकिन मेरे चाचा को तो है चाचा? उसी ने तो मेरे पीछे पुलिस लगवाई है क्यों? एक कसाई के हाथों मेरा सौधा कर दिया का काई I mean लड़की का बाप लेकिन मैंने भी फैसला कर लिया है कि अगर मैं सादी करूंगा तो अपनी पसंद की लड़की से ही करूंगा तुम तुम्हारी हिम्मत कैसे भी हमें लिफ्ट देने की लेकिन मैडम लिफ्ट तो आप नहीं मांगी थी शुट आप एंड चेस्ट अफ दकार आई से तुम्हारी जानती हो पिछले मैंने फूलों के एक्जबिशन में गई थी भाही टकरा गया था ये लुच्चा लफंगा लोफर बदमाश तपसे काटे की तरह चुपता रहता है अरे ओ मैडम जिस दिन ये काटा सच मुठ चुप गया न उस दिन सिर्फ आला व्यू की चीख सुनाए देगी शुट आप वेलकॉम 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 क्या चीज आया है तू बोड़े ब्यूटिवल कॉर अब उनको पूरा भरोसा था ब्रदर के तुम जरूर सक्सेस्पुल होईगा मगर पिंटो भाई पताने कैसे अचानक पुलिस आ गई बड़ी मुश्कियों से बचकर आया हो यार अरे वोईस तो तुम्हारा खूबी है ब्रदर और हमारे धंदे का एक्दाम जिसमें आल्व पिंटो इस लड़के में बहुत खूबी आए चालाक है हुनरमंद है और सबसे बड़ी खूबी क्या है मालूम है इंडियन सेंटीमेंटल जिस तरह हम चावी से गाड़ी स्टाट कर सकते हैं ताले खोल सकते हैं उसी तरह सेंटीमेंट की चावी से हम जब चाहें इसको न चाह सकते हैं बाब बाब बार बार फिर्ट क्याइन अाम करण अरे बिरु तु यह तो अरे बोलता का है नाई मुमा दैज सायख के मर्दू दो कसायों की तरह पीट है यह तो शुगर है कि लाइट ओन हो गई वर्राइज तो मेरी डेट बड़ी आता थी आप लगा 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 तो चोर की तरह आते क्यों है या काम ही कुछ ऐसा है आईसा का काम है तेरा काम बताओ भैया नाहीं तो रोज ऐसी मार पड़ेगी तेरी तो मैं खबरदार जोई का हात लगाया तो काम का करत है बता है लग स्विएंधा बताओ भैया काम यह जल्दी हो जाएगा और जिफ यह जल्दी आ जाओ सिल्लियाल इससले सब्सका दूर्ल निजंगें लेखाए तरहा काम चाहार माल करता ओदें जाला है अकबर भाया देखा कैसा पाला बदल रहा है आरे हुसेन यह का है कैटबरी देखा कितना रिश्वत खोर है वो इसस जरा सी चीज में भी पटा ले अच्छा मैं तो तेरे लिए भी एक सोने की चेन लाया था लेकिन अब रहने दे अरे बीरु भाया अकबर भाया यह आपने अ अच्छा अभी देखा तो लोगने को अरे अधबर तुझे शरम नहीं आती है क्या कभी मुझे मारता है कभी बच्चों को मारता है एक मिनट एक मिनट यह तोफा मैं तुम्हें ईद पर देने की सोच रहा था और जिस दिन तोफा मिने उसी दिन इस और उसी दिन दिवाली तु रोज देर से आकर आज़े कर दो प्रश्ट कर रहे हो अरे हुसन भाई गल्ती से मिश्टीक हो गया हमेशा गल्ती से मिश्टीक हो जाते कभी तो गल्ती से सही किया कर अथी वात है ठीक है ठीक है अरे बजरंग दादा नहीं आए अरे बजरंग दादा आगे बजरंग दादा आगे आ तो गए मगर हमेशा की तरह आज फिर लेट चलो निकालो अमरी पनल्टी ले अपनी चॉकलेट पुकारता है दादा और दादा सही दादा गिरी करता है ऐसा क हमेशा लेट आते रहेंगे और पेनल्टी माचा क्लिट निकाते रहेंगे नहीं बेटा हुसाइन कि आज मेरा आखरी दिन है कि कल से में टब्बो का कॉंट्राइक छोड़ रहा हूँ जनारधन ये काम संभालेगा बेटा आप कंट्रेक्ट जनारधन को दे रहें दादा आप अच्छी तरह जानते हैं जहां जांचा उसके कॉंट्रेक्ट है वो और उसके साथ ही टपो की आर्में दरदंदे करते हैं मौत से अब कौन डरता है भाई छिती कट्टी थी कट्टी फिर बात क्या है दादा बताईए क्या बताओं बेटे तुम सब लोग मेरे बच्छों की तरह हो कौन बाप चाहेगा को उसके बच्छों पर आप पताए अच्छा उसने हमारी धंक्यों दी हम मर जाएंगे मगर ऐ क्या बोला रहे तू तू क्या नहीं होने देगा और तू जानता है मैं कौन हूं जनार दन और जो मेरी गल नहीं सुनता है उसको मैं देता हूं दना दन हुआ है तून्हें मेरा हाथ पकड़ा है तून्हें हँआ हद़ा हम घंडा को कहें मारा कुछ तू शेयर के सामने खड़ा उगया तुसको ढूल नहीं लगता है बूडी को मारे घं़ और यह द्वे को उसको अद्कालिक हम कुछटी करी कुद काला थू माट डाला हमरे छोटे भाई का माट डाला हमको जिन्दा है भाई अरे यह भी कोई चीला है रो छोटु ना तो रे पैर जमीन पर ना सर आसमान पर इतनी छोटी सी जान हमामा रेलवा से टक्रा सकता था जमीन से सर भट सकता था मौत से हाथ मिला सकता था अरे कितनी बार कहा है अपनी छोटी सी जान को समाल कर रख गली की कुट्टों से बचा कर रख पर नहीं किसी भी गदे से बिढ़ जाता है अरे गदा तो गदाई है ना उखलात मारने की आदत है, मार दिलात। तू इस बच्चे को समझा रहा है, मैंनू गाली दे रहा है। अरे नहीं, नहीं, तो एक गाली दे कर, खुद की जबान कंदी करनी है का। हूं। मगर कच्च्रा साफ करे खातिर, हाथ तो जरूर गंदा करना पड़ेगा नूँ। आए जरूर दे आए जोनाधा ढाला है अब तक राजाए पिए जुए गाख करें ओट जाए ओए पंध्या ऑइस मुंदे का ख्रीया करम पद्यू कर दमास्ते है इसके बंदों से इता रहां तो पुचे आंख बार आँब अखबर आइ AKBAR!! AKBAR!! Akber! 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 एगल कर लिए दर में! अबदो के एखबर हमने कर दे दे देटे! झाल झाल चिक लम चिक चिक लूरू जिन्दगी अब सुरू चिक लम चिक चिक लूरू जिन्दगी अब सुरू रब के चेले है सब और कोई यहां नहीं गुरू काम आना सभी के यहीं काम है कभी सोचाना जाना का आराम है चिक लम चिक चिक लूरू जिन्दगी अब सुरू चिक लम चिक चिक लूरू जिन्दे की अब शुरू रब के चेले है सब और कोई यहां नहीं गुरू हर जीते तो होंगे सभी यारो अमीरी में जीने का असली मजा है या फकीरी में अर जीते तो होंगे सभी यारो अमीरी में जीने का असली मजा है या फकीरी में कभी किस्मत के चकड में फड़ता नहीं कल होना है जो हम तो तरता नहीं चिकलम चिकी चिकी लूरू जिन्दगी अब सुरू रब के चेले है सब और कोई यहां नहीं गुरू चिकलम चिकी चिकी लूरू लूरू जिन्दगी अब सुरू शुरू गद्दारी जो भी करे हम उसको जीने न दो इस देश की मिट्टी को मिट्टी में मिलने न दो अरे गद्दारी जो भी करे हम उसको जीने न दो इस देश की मिट्टी को मिट्टी में मिलने न दो बिना वर्दी का ही एक सिपाही हो हम पोल कर दुश्मनों को ही तोरूंगा दम चिकलम चिक चिकलूरू जिन्दगी अब सुरू शुरू रब के चेले है सब और कोई यहां नहीं गुरू काम आना सभी के यही काम है कभी सोचाना जाना का आराम है चिकलम चिकी चिकलूरू जिन्दगी अब सुरू शुरू रब के चेले है सब और कोई यहां नहीं गुरू हाँ कोई यहां नहीं गुरू जोट सले मार खाएगा अरे पुल्वा अरे रिर तू अरे पुल्वा मेरे पीछे हावल दार लगवाए प्लीज सम्माल ला यार पकड़ो सलाम साहब अरे जोदा भाई तू अरे त्यारा तो एक तम हुलिया इचे जाल अरे अपने मरत को यह इच पसंद है अरे टेवा भया वाली अवाजपन गेली अरे तरह मरत तो वह चैना अरे उसके जैसा मर्दाखी दुनिया में नहीं अच्छा तो तेरह में को मिंदा चंकी तो नहीं ठीक पर्स क्लास पन साइब तुम्ही थे कसे ओ देवा रे देवा वह चोर अधर भाक्याला साला तुसको देखा क्या चोर तिकड़े गला उदर पगड़ता सालिव अरे विरू चलबे बाहर निकल पया थांक यू फुलवा थांक यू आज तो तुने मज़ा बचा लिया यार कोई बात नहीं चलता है यह रहा तेरा ही नाम तू ही रख्याण अपन के लिए लगता यार तू जब्रे वह जब्री दुनिया को मालूम अरे तुझे अप उन गलत आदमी के प्यार के लफड में पढ़िया यार अपने को लगता है अपनी अखी जवानिया इससे घल जाएगी तू फिकर मत कर फुलवा मैं उसे घल ले नहीं दू अरे फुलवा मेरा ये मतलब नहीं था यार मैं ये कहना चाहता हूं कि तू अपनी कहानी का डिर दूवा बनाई दो बहुत ठक गया माच आज कुछ ज्यादा ही कस्त्र खुई कवा अरे तब ये तुच्चा उच्चा खुई कवा अरे सुक्या चाचा नजर नहीं आते हैं अरे बुटिच्चु छोरा देखने गया है मारे लिए तो उनकी बिटी आये का हां फूलवती ना नाम कुछ जाना पैचाना सा लागत है मनने देखे तो सब ये ही बोले है दूद बनाई दो मलाई भी डाल दू अरो बिना मलाई के दूद कैसा किस्ता लागा मारे हाथ का दूद तोहार दूद बातो भांका नसा है वे फूलवती और मारे में तू तो बड़ी लसीली है रे जो भी तव्य तोहार संग्बिया करेगा न नसे में रहेगा तूद माने थारा कसरती बदन बहुत पसंद है मैं थन्ने रोज नसीला दूद पिला पिला के थारी सारी थकान मिटा दू अरे क्यों नहीं कर सकता अपुंतर को पसंद नहीं क्या अकबर हमका तो फुल्वा ही फुल्वा लजरात है अगे यह तो हमार फोटवा लागत है तो बरतो यह का हुई कवा हमरे संख कोई देख ले तो हमारी जद मिट्टी वह मिल जाई अरे बीरू पताने किसकी चाले हमका बदनाम करने की अरे बदनाम तू क्या होगा अकबर तेरी इंची छोरी हरकतों से बदनाम तो हम होंगे ना तू हमका इतना घटिया समझत थे विरू. समझने को बचा ही अबी आरती बहना तू हम पर यकिन करती है ना हुशेर मेरे भाई इनव यह हम ना दो हर हमशकल है यह फुलम एक हमशकल को ना. का जाने हो फुल भी Parean एकफर बस बहुत हो अकबर बैचारी की जिन्दीकी तो मिट्टी में मिल गई ना कह रही थी किसी को मूधी खाने के लाइक नहीं रही अरे कौन करेगा बैचारी के साथ शादी अकबर बाप यह हमसे का हुई गवा फुल्वा कहा है मैंने उसे चो पार्टी की तरफ जाते हुए देखा है जरूर भेलपुरी खाने गई होगी अब इन हालात में कभी भेलपुरी खाने जाता है क्या मुझे तो लगता है कि वह सू फुल्वा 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 फुल-फुल्वा फुल्वा ए अप उनके पास टाइम नहीं है जल्दी चलाए अच्छा तु अब आप उन स्टाइल में मरेगा क्या फुल्वा ये क्या कर रही हो तुम अग्वा भाई रोको इसे अरे ये क्या रोकेगा हुसेन इसको ता सिर्फ दूसरा इंसत से खिलना आता है अरे बीरू तुम सब बड़े भोले हो इसकी चाल नहीं समझ सकते लेकिन हम समझ गए कल सुक्या चाचा की बेटी बनकर हमरे दूद भी नसा मिलायत रही और फिर हमका बिलाइक मिल करने के खाथर किसी लुच्चे फोटोग्राफर के संग हमरी गंदी गंदी फोटू लिए अरे उस दूसरी बोला सच का है हाँ ये सच है और ये भी सच है कि कल इसने मेरी इज़त लूट अरे रुको हुसेन ये ससुरी तुम लोगन को नरक से भी सताएगी अरे भाईया इटा जरा मजबूती से लगाई दो कई सास लेनी की जगा ना रह जाए अच्छा अकबर अपना ख्याल रखना अपन तो तेरे लाइक नहीं था ना लेकिन अपने लिए कोई अच्छी सी जरूर कर लेना हाँ हाँ तु फिकर काई करो तो तोहरा आखरी चाप जरूर पूरी कर देंगे अरे चलो लोगों तमासा खतम हुआ तो शर्मानी चाहिए बेचारी ने महबत में जान दे दी और इसका दिल नहीं पिगला अरे चुप अकपर हम यह कभी सोच भी नहीं सकते कि एक दिन तुम्हाना यह रूप हमार सामने आएगा अब हम दोना इक छत के नीचे नहीं रह सकते अरे काहें नहीं रह सकत छत से पानी डुपकता है का अरे हमें काहें खुनी हा त्यारा बनावत हो अरे उचुडेल तो हमार पीचा नहीं जोड़ेगी अभी प्रकट हो जा अरे अपकी बार तो आप उनके साथ डिरेक्टर है अब तक तो पैचारी बेश्यची की होगी बाइया तो मिनिट होगा अंदर से तो हसने की आवाज आवात है नहीं यह तो तब घुट्टे की आवाज है अब तक इसके प्यार को हम बचाहाँ समझ रहते मगर इस सच प्यार करते हैं ओ फुल्वा अब तो तुझे इसकी लाज तक चुनेगा हग नहीं अकपर तो अच्छा फिरू नहीं अकपर नहीं हम आगे फुल्वा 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 आखे खोलो फुल्वा अगर तो यह कुछ हो गया ना हम जी नहीं सकेंगे संच फुल्वा फुल्वा अगर किसी परी से की ऊती ना तो वो भी ही मुझसे शादि करके स्वेदागति हनी मुन मनाने तो मनाओना और यह दिल मजबूर हँ वह कहवत है दिल लगा गधी से तो परी क्या चीज है क्या तुमने मुझे का दिका मुझे यू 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 आपे बताती तुझे क्या के दिया फाग आप देखा नीता आखिर तुम्हें मेरी महबत पर यकी ना ही गया ना आजाओ मेरी बाहू में आजाओ कि यह पठ्था तो इसी के चक्कर में लगता है अरे अपनी जाद विरादरी में रहना मेरा खाना क्यों खराब कर रहे हो यार अरे सांट भाई तुम तो सीरियस होगा यार मुझ जैसे हैंसम से नहीं पट रही है तुम्हारे स्टिंगों पर मर मिटेंगी क्या कियाओ अब तक तो मैं तुझे प्यार से समझारा है तक तो प्यार की भाशा नहीं जालता कि अगए तुम्हार कि अगए Aaaaah! Biru! Biru! Biru Haşmi' al! Biru! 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 लुलुलुलु1 मुलुलु दिल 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 क्या करो है क्या करो प्यार का काता चुभता जाए क्या करो है क्या करो हाई क्या करो, हाई क्या करो दिल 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 कर दिल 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 कितना दिल को पर ये एक न माना बन ही गया है ये मेरा दिल तीरे नजर का निशाना आही गया है ये दिल तुछ पर तुछ पर ही थाना जो भी होगा देखेंगे हम क्या कर लेगा जमाना क्या कर लेगा जमाना तेरे बिना कैसे जीओ जीना हुआ मुश्किल दिल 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 सम्हाला न जाए हाए क्या करों प्यार का काटा चुबता जाए अरे प्यार का काटा चुबता जाए हाए क्या करों हाए क्या करों हाए क्या करूँ, हाए क्या करूँ अरे उस ससुरे अंदा हुआ है का वाखभर भाईया अपने पर तो नजर रखने ही सकते दूसरों पर का नजर रखोगे लगता है उस ससुरा तो हम पर नजर रखा हुआ था अरे यह भीड कैसी चलो दखो अरे का हुआ माई माद texts माद teat Within में लडशीश, में लड़ोघन, लड़त रखादीह, लड़त Metro तुम लोग जाओ, फट जाओ, क्या जुलूर सवार हो गया तुम लोगों पर खबरदार, जो कोई आगे बढ़ातो, खुदा की गस्तम, मैं ये तलवार उसके सीने में भोग तूँगी तुम लोग इन काफिरों को बचा रहे हो, कौन है काफिर खुदा करे ये मासूम बच्चे, ये बेवा औरत, जो कल तक तुम में से किसी की बहन थी, किसी की भावी थी, किसी की चाची थी. और मिया आज तुम्हारे जिस हाट में तलवार है कल उसी कलाए मिलाके बनवाई थी न, अरे उस बार्षाह हमायों के उसी पूरानी कर्मावतीने सिर्फ राकी बिजवाई थी और वो अपनी पूरी फॉज लेकर उसकी हफाज़त करने के लिए आ गया थो पॉज लेकर तो तुम लोग भी आये हो लेकिन इसकी हफाज़त करने के लिए नहीं इसकी जान लेने के लिए जमाल मिया यकीन नहीं आता कि तुम्हारा खून कैसे सफेद हो गया तुम्हारी बीवी जब छे दिन के आसिप को छोड़कर गुजर गई थी तो उसको अपनी जाती का दूद पिला कर जिन्दा रखने वाली यही औरत थी कि अब्दूलमिया तुम इसी बच्ची को अपने कंदे पर बैठा कर कल तक चॉकलेट कि दिल्वाने ले जाते थे न भूए और निकाल लो फिस सारी वह चॉकलेट जो तुमने गर आइस वह थि बत रो बीटा बत रो अकबर मेरे बच्चे बीरु और हुसेन कहा है? कहा? माई? माई बीरु माई मेरे बच्चे माई तुम भाईयो को मिला कर कहा चली गए थी? माई माई हमने तुमको कहा कहा नहीं डूड़ना माई माई और वो छोटी से बच्ची कहा है? माई, वो छोटी बच्ची नहीं रही हमका तो छोड़ो अकबर भैयार वीरु भाया के भी कान खिजएते है माई, हाजी बबा कहा है? मैं उन्ही को देखने आया थी, उनका एक्सिडेंट हो गया है, वो अस्पताल में बढ़ती है कहा? डॉक्टर साब, एक्सिडेंट में पेट पर इतना गहरा जखम कैसे लग सकता है, यह एक्सिडेंट भी हो सकता है मेजर बल्वान, एक्सिडेंट और हमले की चोट में फर्क होता है, और मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक इनका एक्सिडेंट ही हुआ है भाई जार लो यह लबत आता यह यहां क्या कर रहा है भाई खुश खबरी, हाज जी की फाइल का पता चल गया है वो फाइल हम सब के लिए बारूद बन सकती थी, इसकी चिंगारियों से चीप मिनिस्टर की धज्जियां तोड सकती है, साथ साथ हमारी प्लैनिंग की भी वो फाइल है कहां? मेजर बलवंद के पास मेजर बलवंद के पास फिर देर किस बात की है? भाई उसके बंगले पे बहुत टाइट सिक्यूरिटी है किसी भी आदमी के लिए वहां तक पहुँचना बहुत मुश्किल है चोटे, ये काम आदमी के लिए मुश्किल हो सकता तेरे जैसे चलावा के लिए नहीं जो कोई भी रूप धर सकता है और फिर तुम मेरा भाई है समझ लो भाई फाइल हाथ में आई यूर अबसूटली फाइन मिस्टर महादेव हिंदोस्तान से क्या ख़बर लायो महादेव जगराई तुम्हें लिए बहुत ही खास ख़बर लाया हूँ हिंदोस्तान में सरकार अगले महिने की 20 और 21 तारीक को काश्मीर में इलेक्शन करवाने जा रही है तारीक है तो कई बार तय हो चुकी है लेकिन कश्मीर में इलेक्शन करवाने की हिमत मिंदोस्तानी गमिट नहीं है लेकिन इस बार सरकार ने ठान की वहाँ के लोग आतंगवासे उप चुके हैं वहाँ के लोग वही करेंगे जो हम चाहेंगे क्योंकि पुरे कश्मीर में हमारे आद्मियों ने अपना जाल पहला रखा ठीक इलेक्शन से पहले वहाँ तवाही मचा देगे किसी के जुरत भी नहीं होगे कि अपने करशे बाहर भी देखाए कि यह क्या हमारी सरकार का प्राण कर लिया है कि काश्मीर में हलाच चाहे कुछ भी हो एलेक्शन जरूर हों कि मिलिटरी की तरफ से सिल्सले में क्या तयारी है सर हम कुरी तरह से तैयार हमने वहाँ के ऐसे तमाम लोगों की खुपिया रिपोर्ट तयार कर ली हैं जिन पर आतंगवादी होने का या उनका मददकार होने का तरह भी शक्त है यह रही लेकिन अब तक इन लोगों को गिरफ़तार क्यों नहीं किया गया उन्हें गिरफ़तार किया जाएगा लेकिन इलेक्षन से ठीक एक रात पहले ताके को कोई और साज़ेश रचाने का मौका ही ना मिले लगता है इस बार हम अपने उदेश में पूरी तरह सफल होंगे शाबाश महादेव मैं जितना समझता था तू तो उससे भी ज्यादा शातर निकला यह तुने बहुत अच्छा काम किया है वो तो सब ठीक है चकराज लेकिन मेरा काम अभी तक नहीं हुआ है जो फाइल मेरे खिलाफ त्यार की गई है वो मुझे अभी तक नहीं मिली है इसलिए मजबूर है मु कि आए व या दिलडू बज़ाए आ जा प्यारे पास हमारे काहे घबराय हुच्छे न बने पर हम्री खोपडिया मा तेल माले स्कार करकर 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 तबली जनुर बन जाएगा ओर नहीं तो क्या तेल माली स्करकर की आदमी तबली जीची तह बनता है ढ्रटतरं इका है जो काम नहीं किसी के बसका वो काम खड़े अमूल मसका थोड़ा खाईए थोड़ा लगाईए अरे का करतो मसका लगा रहा हूं अरे बुडबक यह तो पाउ में लगा थे वहीं तो लगा रहा हूं अरे हमार मतलब है बारोटी मा आपके पाउ में तहम सब की रोटी है भाईया बीरुए मस्का पॉलस किसलिए बहुत नगाता फुलीस मेरह लगाता है फुलीडर लगाता फुलीक अदर लड़का लड़की को लगाता है लड़की अंदर आधे का कम तलब है this term का अंदर करने का चकर्मा उसकि तुमको नहीं चाचा को कौन चाचा नंदलाल शर्मा नंदलालसर्मा ई कोन है अरे वही जिसके हर शहर में बंगले बंगले शहर में कार खाने कार खाने यह जो लखपती नहीज लख करोड़वती कॉरवड़ ऑर्य तवर चाचा ससुरा है कई你की अरे संद्धी घी हाथ तो आपको अपने बखीके का हाथ, पेली पेली के हाथ में देने भी पड़ेगा अरे वाँ नीता, लगता है बात बन गई बात तो बन नहीं थी, जिस प्यार की ताकते तुम्हें हासल कर लिया वो बाप का अश्रवाद तो हासल कर ही लेगा ना डाड़ी चलता वीरू, कॉम आन कॉम डाड़ी अभीरू है यह तो है हमाल बती जा यह चोर क्या इका कह रहे आप डाड़ी आपको जरूर कोई गलत सामी हुई है अरे चोर को पहचानने में मैं कभी गलती नहीं कर सकता अरे एस्पी साब लागत है चोरों का बीच मरायकर आपको सारे चोर नजलात है यह क्या पहच कर रहे हैं अरे बान में क्या ही ड्रामा अब मौर बर्दास ना ही कर सकत तुम कौन हो आरे हम अकबर है इका भाई चोर चोर मुझे रहे हैं आरे खबरदार एस्पी साब हमका चोर कहा तो तुम कुछ बोलते क्यों नहीं कह दो कि यह सब जूट है अरे यह कह बोलेगा इसकी तस्वीर तो हाल पुलीस थाने में चीक चीक कर यह कर रही है कि यह चोर है चोर है अब तो नहीं अब अधर होता वाव बेडी वाव लूड़ा भी तो एक चोर को तो तुम दोनों एक पुलीस ओफिसर को फ्रॉड करने के जुरम में सीजे हावारात में जाओगे हाँ कत्तार आज तक तुम का धोका देता रहा और हम तोरी मह बत्मा इतने अंदे हो गए कभी सोचा तक नाहीं कि यह बैसा यह तोफे तुम चोरी करकर लावत है लेकिन आज हम तोरे आसी रूप को देख लिए बोल का यह हमका धोके में रखा अरे का गुला किया था हमने हम खुद अंपड़ रहें पर तो है पड़ाया इस खुलमा बस हमरी इतनी पैचान थी यह तो आर खाने का डपा पहुचाते थे हम तो हार मुदेखे लेकर किताबों का मुदेगा अरे आसका हम ठीक से बोला भी नायी सीकिए और तू और तू ईस सब्का इस hun बह अब बेज़ां अपने साथ साथ हम कांवे चोर दाबिस कर दिया अरे लोग कहां ये एक मखका ने एक हेंतु को चोर बुना दिया चाहे त हरे अकबर मैंने सपने में भी नएँ सोचा था कि हम दोनों में कोई फरक है श्रो है हम शो हूँ लेकिन चोर हूँ है लेकिन मैने इसले नहीं की कि मैं मैंनद से जीच चुराता था मुझे याद है, जब ताला बनाने वाली फैक्टरी में मुझे नए नए नौकरी मिली थी उसी दोरान दपा पहुचाने वालों की आठ तिन की हर्थ ताल को गई और हुसेन, हुसेन अचानक बिमार पड़ गया था डॉक्टरों ने चार हजार की दवाईया लिखी थी, जब के घर में चार रुपए भी नहीं थे उसेट के आगे अडवांस के लिए हाथ मेला है, गिर गिर आया लेकिन उसने एक पैसा भी नहीं दिया तब पहली बार, पहली बार उसी की फैक्टरी में मैंने चोरी की थी हाँ, लेकिन मैंने इसे कभी जुड नहीं माना अपने छोटे भाई की जान बचाने के लिए में किसी का खुन तक कर सकता था अगर आज, आज मेरे की एकी सजा तुझे भुगतनी पड़ रही है तो मुझे बाफ कर देबाद, पीरू, मेरे भाई तो इतना सब कुछ कर गया और हमका पता भी नहीं चला अगर तुआ नजर फिरा लेगा न, तो हमार खुदा भी हम से नजर फिरा लेगा हमका माप करते, हमका माप करते मेरे भाई अगर, मेरू तरी सर की कसम खाकर कहता हूं आगपर आज की बाद कभी चोरी नहीं करूगा, कभी नहीं वे, बंद करो ये पर्त मिला आप हवल्दार साहिब, आप भी जेल माप हम जेल मिंदी रहेंगे तो कह तेरे कार में रहेंगे हमारा तो कम ये थे है हवल्दार साहिब, आप को इनाठक कंपनी में काम करते हैं क्या हवल्दार साया, मराथी बोलत बोलत पंजावी बोलने लगे आयो ये रभा अरी मुच्छी लखनी ये का अब मैं एक सकेट्री रहूंगा इस जेल में पिछले आठ दिनों में अस्ती बतमाश्यों ने मुच्छ इतने की कोशिज की है अब या तोना अपनी ट्रांसफर करवालूंगा या फिर अपनी मुच्छें मटवालूंगा समझे मुड्यो लेकिन हो मराथी अरे यार मैं अस्ती बात किया चुका हूँ जाओ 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 तोनद हो गई पाबजी मरो आता है ना अाट ए जॉन लाना मैं फड़ावाट कमान बादर यह अपन्का कयराज पिंटो भाई आप ने चुछिव अमरे मदद की उख लिए बहुत बहुत शुक्रिया क्या बात करता है मैं, कायगा शुक्रिया बोलता, अकबर बरदर, आज तुम से मिलकर आपन बहुत है, वीरू बरदर डेली तुम्हारे बारें बोलता, बहुत प्रेस करता तुम्हारा, आज मीटिंग पन हो गया, मिले भी तो कैसन, अरे बरदर, अच्छा टाइम में तो सब म ये नहीं हो सकता हुआ है वो मेम साब मरने का एरादा है क्या पुछी ब्रदर मुझ्से बागए है तू अले लडकी पे सो राज मता है तेरी तो पुछी मास बाइए ब्रदर कि अपने का आपस का मामला है लेकिन मेम साब वह आपको ये जो बताता है तू जामा कर रही है जामा कर रही है वो शैथान इसको प्यार में फचाया मुख अला किया शाधी पन्नी बनाया इसका गंदा गंदा फोटो निकाला वो और अभी हम परना सिस्टर को ब्लेकमेल करता है वो का नाम है उका गोगा वह बहुत ही कमीन आदमी है कितनी लड़कियों ने इजजत के खातिर अपनी जान देती होगी अब उस सिलसिला बंद होना चाहिए अरे डियाना तो यह पता है अब उस फोटो वाँ ना ही रहेंगे हम चोरी करेंगे कल तक तो यह मेरे लिए बायाहात का खेल था लेकिन अब नहीं अब काई नहीं तेरे सर की कसम जो खाई है मैंने बीरू ड्याना हमरी आरती जैसन बहन है और एक बहन के इज़त खातिर तो यह हम कसम से आजात करते हैं नहीं वो बहुत डेंजर आत्मी है उसके घर में अंदर बाहर बहुत सिक्योरिटी है उसके घर में चोरी करना इंपॉसिबल है नहीं आप लोग हमारे वास्ते अपनी जान मसीबत में मत डालो ब्रॉलर तो हमरी हाथ में राखी पान चूरी नहीं पैना कसम है अल्ला की बान पर से भाय की चान कुर्बान हो जाए तो सईद कलवाता है रोज आट बचे वो कमीना बाहर निकलता है आप ओके मिस्टर विश्वास आट बच गये मेरे डिनर का टाइम हो गया ये नो वी आमी पीपल वक के बड़े पावंद होते लेकर हम से बिया वालों को वक्कू होता कब किस वक्त क्या करेंगे बाह आप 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 झाल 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 प्या झाल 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 आप झाल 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 यह झाल प्रिए पिंटो जल्दी सगराज से भाग जा उड़ अक्बर और वीरू जिल से फरार हो गए हैं हरामजादे बाद हुठ हुठ altogether हुठ है हुठ है जाओ जूए है तो वो शेहर की तरह भागता है तो भाग लेकिन हमारे दंदे के अंदर जब तुम जैसे की मौत आती है तो वो दुश्मन से बचकर भागता है लेकिन अपनों के हातों कि कर दो भागता है hello, policeman कर दो कर दो कि अजती है और प्रणात्र हम जाफाज़ीक कि अजतान को अजता है इस सबर्मा या तो उस लोहे में मिलावट है जिससे जेल की सलाख बनती है या फिर मिलावट है हमारे पुलिस डिपार्टमेंट में वना कोई वज़े नहीं हो सकती कि इतनी सेकुर्टी होने के बावजूद वीरू अरगबर जैसे खतानाक मुझरिम जेल तोरू कर भाग मुझरिमों को निशाना तो मिलते हैं लेकिं मुझरिम नहीं मिलते हैं। आंट रिकिर शेहर में नाकाबंदी कर दी गई और कोई ऐसी जेगे नहीं है जा dépूरू की नगर से बत सकें वीरू प्यार की आखरी मंजिल क्या है तलाक क्या हां लेकर उसके लिए पहले शादी करने पड़ती है तो बताओ ना वीरू हम शादी कब कर रहे हैं जब प्यार से मन भराएगा तब तब के बाद मक्कार अब क्या चुराने आया हो तुम सब कुछ तर चुरा चुके मेरी महाबद हानीता मैं मानता हूं कि मैं तुम्हार कुनेकार हूं तुम्हार मुच्रम हूं मैंने तुमसे छुपाया कि मैं चौर हूं मैं तुम्हें बताना चाहता था लेकिन लेकिन मैं तर गया तर गया कि कहीं तुम्हें खोना दू इसके लिए मुझे जो चाहिस सजा दो अनीता तुम सिर्फ एक चौर ही नहीं खूनी हो काति हो देश द्रोई नहीं है हम तो किसी की मदद करने गए ते उस ताज इसका सिकार हो गए तुम क्या समझते हो मैं तुम्हारी कहानी पर यकीन कर लूगी हम जानत है आज हमरी बात पर को यकीन नहीं करेगा अगर तो है हमरी आवाज मां हमरी आखों मां सच्चाए नजर नहीं आता है तो पुलालो अपने पिता को कर तो हमका पुलीस के अवाले लग जाले दो अपका पास ही अधिए जर्वाचा खोलो बेटी जर्वाचा कोलो यह बढ़ी तुम चलना ही क्यों थी वो डादी में कोक्रों से डर गई थी ना इसलिए अच्छा सब जो जो सोजा जा चीके डादी गुद नाइट गुद नाइट बढ़ेट तेरो अनिता अला तेरा लाख लाख शुकर है रभु जलती से लाओ विश्णू का है साहिब अरे यह क्या है मेरी टेबल पर नास्ता क्यों नहीं आ रहा बिटिया रानी के नास्ता दे रहना है बीच में आपको भी दे दे देंगे नांसेंस यह बीच क्या होता है का बताई साहिब एक थाल का नास्ता ऊपर जाता है दुछरी थाल के बीच में पहली थाल का नास्ता खतम होई जाता है अरे तो क्या अनिता की सुबह सुबह सेहली आई है नहीं साहिब बिटिया रानी तो अकेले है बेवकूफ तो क्या उस पर जिन भूत चड़ गया है जो इतना खाएगी भगवान न करें बितिया रानी के जिन भूत लग जाए आप नजर न लगाए बितिया रानी बहुत दिन के बाद पेट भर खाए रही है आप तो रोजी खाते हैं थोड़ा सबर कर लीजिए ऐसा लगता है कि वीरू के प्यार का बुखार उतर गया है चांद ये निकला थोड़ा थोड़ा दिल ये मचला थोड़ा थोड़ा अपेली नहीं हम तुम यहाँ ये तो सोचों जरा चांद ये निकला थोड़ा थोड़ा दिल ये मचला थोड़ा थोड़ा वेटी दर्माज खोलो वेटी वेटी ये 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 आवाद है राड़ी ये तुम्हारे कमरेशी आवाजी आ रहा है थी आवाजी? कौन्सी आवाज है राड़ी? यही कोई मरदानी सी आवाज थी मरदानी सी आवाज? आई ये आई वो रेडियो रेडियो चल रहा है दाड़ी रेडियो अरे पर ये रेडियो तो खराब है ठीक हो गया ठीक हो गया अपना पर ठीक हो गया दाड़ी ठीक हो गया तु फिर आप आप आपास क्यों नहीं आ रही है आएगी डाडी आएगी वो विविपारती से आती है न थो आप टाइम रहे है डाडी सर्मा जी वर्मा जी क्यों परेशा हो रहे हो बिटिया पे का है सकर रहे हो तु उल्लू तु पाजी तु भूढ़ा तु खूसट तु अब जाके सोजा अरे सोजा न शुबरातरी इस रात के लाखों है पल चाहत में तू इनको बदल नाजुक बड़ी है ये उमर साए से भी लगता है जए दिल न जलाओ पास आओ बरना मैं तो जानम मचा दूंगा शोग चांद ये निकला थोड़ा थोड़ा दिल ये मचला थोड़ा थोड़ा अकेली नहीं हम तुम यहां ये तो सोचो ज़रा ओ चांद ये निकला थोड़ा थोड़ा दिल ये मचला थोड़ा थोड़ा अब क्या हुआ डाडी कोई है इस कमरे में कोई है मैंने अपने कानों से सुना है कोई शोर मचाने की धमकी दिरा है अहां दे तो रहा था इसे मैंने उसका मूँ बन कर दिया कौन था कौन था कौन था कौन था कौन था नहीं अप भी है रेडियो मैं बीबी सी सुन रही थी आप भी सुनिये वाकिंग टॉकिंग हसिंग रोइंग फालिंग रम्ती डम्ती यू आर हंसम शकल पनाएं फिर क्यों जैसे मंकी और मैं गोरे लोगों जैसे हो जाओ कुछ ग्रेजी विकर देखो साथ हमारे तर्रा ये अंग्रेजी चीर्स शुग्रात्री पंदित बुला शादी रचाँ जीने का फिर राहे मजा हाँ पंदित बुला शादी रचाँ जीने का फिर राहे मजा वाहों की तू टोली मिया फिर देखने होता है क्या जो भी है करना जल्दी करना वरना अब तो हम भी मचा दूंगा सोर जान ये निकला थोड़ा थोड़ा दिल ये मचला थोड़ा थोड़ा जान ये निकला थोड़ा थोड़ा दिल ये मचला थोड़ा थोड़ा मिस्टर वर्मा एक वक्त था कि हमारी पुलिस की तुलना इस कौट एंड याड की पुलिस से की जाती थी अब वो वक्त दूर नहीं कि जह हमारी पुलिस की तुलना रेलवे याड से की जाए कहा गया तुम्हारा वो दावा जब तुमने कहा था कि मैं उसे जमीन से खोद के निकाल लूँगा सर्थ पुझे ऐसा लगता है कि हमारे पुलीस डेपार्टमेंट में से ही कोई ऐस आफिशर है जिसने उन मुझरमों को पना दे रखी है इस सर्थ पुलीस की मदद के बगार कोई मुझरम बच नहीं चकता अगर ऐसा हुआ मिसा वर्मा तो मैं उस आफिशर के साथ मुझरम से भी बद्दर चुलूग करूंगा अकपर भाई तुम लोगों का जाना जरूरी है तुम लोग अच्छी तरह जानते हो पहार पुलीस का जाल पहलावा है आम जानत है मगर उद दुस्मनों को हम जादा देर आजाद ना है छोड़ सकते हमका जाना ही होगा बहना मगर कहां ढूंडोगे उन्हें हम यह तो नहीं जानते कि हमारी मंजिल कौन सी है लेकिन इतना जरूर जानते हैं कि उस तक पहुशने की सेड़ी हम जरूर ढूंड ल मैं तुम्हारा इंतिजार करूंगी आल दे बेस्ट वीरू ये मौसम है रंग विरंगा ये मौसम है रंग विरंगा करूंगी जब के चंगा आज नहीं छोड़ोंगी तुझको लोंगी प्यार का पंगा बैर फुल्वा का सब्धा यह दिल्वा कोन है मेरी होने वाली है क loro बात का है अक्बर तुझ अ बतास है त्यु 금त पूर दो साही चल फिरू सलाम साहीब सलाम शाप यह तो वह दोनो बदमाश रखते हैं अलो चुर्दो यह क्या क्या तुम्रे जानतियों सारे शेहर की पुलीस इन दोनो बदमाशों को ढूट रही है और यह मेरी गर में वाइसी अब समझ में आया कि वह बंद रेडियों से गाना कैसे बज रहा था दो दो मस्तंडों को नाश्टा तू अकेली कैसे कर रही थी इडियोट अगर यह दोनो मेरे ही घर में पखने जाते हैं तो उनको छुपाने के जुरम में मुझे भी जेल के हवा खानी बरती अच्छा तो यह भी बताया होगा के असली मुझरम कान है नहीं वह पता करना तो आपका काम है अब तु मुझे बताओ के वह दोनों भाग कर गए कहा है नहीं बताती देखो बिठी बतादो के वह कहां गए है इससे तेरे बाप को प्रमोशन मिल सकता है बतादू बतादू डैडी वह दोनों ना फुल्वा के साथ गए हैं पिर इस अब का हुआ पेटा देश के खिलाफ एक बहुत बड़ी साजिश है जिसके सबूत भाईजान के हाथ लग चुके थे उन्होंने ये सबूत एक फाइल बनवाकर बलवन के घर रख छोड़ी थी उन बदमाशों ने वो फाइल हासिल कर ली और भाईजान को माई आजी बाबा की मौत के जिम्मेदार हम है हाँ माई उस फाइल की चोरी हमसे करवाई गई थी और उस चोरी हमने कम समझ कर किये हम कसम खाकर कहते हैं माई हाजी बाबा की कुरपानी जाया नहीं जाएगी हाँ माई उगदार कहीं भी हो हम उगा ना ही छोड़ेंगे हिंदुस्तानी सरकार ने अमेरिका और फ्राइंस के राजदूतों को आखिर कश्मीर में आने की इजाज़त दे दी ताकि दुनिया को यह तसली दे सके के कश्मीर में एलेक्शन वहां के लोगों पर थोपा नहीं जा रहा हैं बलकि कश्मीर के लोग खुद इलेक्शन चाहते हैं अगर उन राजदूतों को उच्छो जाए तो तो पुरी दुनिया के सामने हिंदुस्तान की नाग कर चाहिए वहां की स्क्योटी का परदा फाश हुजाए तो मजबूरन हिंदुस्तानी सरकार को इलेक्शन रुक्वान काउन है तुम कश्मीरी कश्मीर किदर है हिंदुस्तान में ये बात तुम को किस ने बताया अब्बूने वेरी गुड़ अब्बूने में वेरी तुम क्या खड़ता है पहले मेरा उसपोर्टा साब पूरी तुनिया के लोग यहाँ आते थे साब हमारा उसपोर्ट नंपर वांता साब आज सब परवाद हो चुका है साब किसने खटम किया कि दोंट गेट स्केर्ट टेल मी यह सब किस ने खटम किया अब कुछ नहीं चाहता है आरे बोलना बोलता क्यों नहीं चुप क्यों होड हाँ चुपाने के लिए बचा क्या है पूरे तो बर्बाद हो चुके हम उन्टेर रुस्तों ने साब इसको बोला सरहत बार चल के ट Гण अबेड़ अच्छु इसको बहुत बार हेडर चल इनधियन ग्रशावमेंट इधर इलेक्शन हराने को मांंगता क्या तुम वोड डालेगा अव्व डालेंगा जनाब एक उन चाह चाह वोड डालेंगे तीन वोट उन पेटों की डालेंगे जिनोंने की जान देती, लेकिन बंदूग नहीं उठाई तुम लोगो को, हिंदियन आर्मी, I mean, हिंदुस्थानी फट्जों से कोई शिखायत हाई कोई हिलेगा नहीं अब बिजगा से, don't move, कोई हिलेगा नहीं आज के मुख्यों समचार, आतंग वादियों ने विदेश से आय हुए राजदुतों का आज कश्मीर में अपरण कर लिया इन हालात में कश्मीर में इलेक्शन करवाई जाया नहीं, इस मुद्दे पर चर्चा करने के लिए ग्रह मंत्री ने कल सभी दलों की आपात बैठक बुलाई है आपने और आपकी सरकार ने काश्मीर के मामले को एक मजाख बना दिया है, एक अकेला आतंगवादी, पुरी स्क्योर्टी की धज्य उड़ाके, विदेशी राजदूतों को किर्नेप करके ले गया, क्या इसी स्क्योर्टी के दम पर हम काश्मीर में इलेक्शन कराने जा रह अगर ये मसला मेरे इस्तीफा देने से हल होता है, तो मैं इसी वक्त अपना इस्तीफा देने को तयार हूँ लेकिन ये वक्त आपस में किश्ण उच्छालने और इल्जामात लगाने का नहीं है, बलके हमें अपने सब भेद्भा बुलाकर एक हो जाना चाहिए, मजबूत हो जाना चाहिए, क्योंकि हमारा दुश्मन अपनी किनोने चाल चलकर हमें धर, मजब, जात, पात, प्रांत औ क्योंकि वो हमारे अवाम को नहीं जानता, हमारी जंता को नहीं जानता, और शायद वो ये भी नहीं जानता, कि मुथरा में जिस जमना के पानी को एक हिंदू, अपने किश्ण भगवान पचलाता है, जामा मस्चित में हमारे मुसल्मान भाई, उसी जमना के पानी से वजू हमारा दुश्मन मिटाने में काम्याव हो सकता है नहीं हरकिस नहीं इतिहास गवाह है हिंदुस्तानी दुनिया की बड़ी से बड़ी ताकत के सामने कटा है जुका नहीं यह हिंदुस्तान अहिंसा के सामने जुका है हिंसा के नहीं दोस्ती के सामने जुका है दुश्मनी के न जनाव आखिर ये आतंकवादी चाहते क्या है वो हमारे मंत्री के साथ अमरीका में मीटिंग चाहते हैं और मंत्री जी है महादेव उसे क्यों अरे वह शायद इसलिए कि अतंकवाद के खिलाफ आवाद बुलंद करने में आप हमेशा सबसे आगे रहें और हमारे पास सिर्फ तीन दिन है राज़ूतों की जिन्दगी बचा उनकी दिमांड क्या है मिस्टर महादेव को जाना चाहिए लेकिन महादेव जी ये सारे कैविनेट का फैसला है आपको जाना ही होगा हम जा पा रहे हैं जगराज को लाने क्या कैसे कॉफरन्स नीचे रखा और यहने खोलो मिस्टर ओफिसर यह तो डेट बाड़ीज है आम सॉरी डॉक्टर रड अलर्ट है इसलिए चेक करना जरूरी है मैं आप पेपर्स प्लीज थैंक यू नीचे रखो खोलो इन्हें जाने दो अब इसर इतने टाइट सेकुरिटी क्यों है हमें खबर मिली है कि एक टेररिस राजदूतों को लेकर कश्मीर से गाइफ हो गया है पता नहीं कहा और कैसे पहुंच जाए लट सो के एक मिना डॉक्टर इन सेटिफिकेट्स को अपने साथ रखिए ताक रास्ते में कु तक्रीफ नहीं हो थैंक जो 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 कि अच्तास्थ व्हेल सब्टाइब वा कि अे यॉपरी जॉझा जाँ जॉब भाय करें वा फॉली जॉब राज यॉब गाय करें गाय में तो हा राजर हम वी खॉब टॉब बंद वॉब उुब गराजअी, थाज जॉब गया पाज है हॉब गला ह्ग गला हॉ गला है हेलो डेल्टा फोर्स वन स्काइज क्लियर जगराज हिंदुस्तान आ चुका है क्या जो फारें एमसरेस किटनेप हुए है वो भी जगराज नहीं किया है ओ आई सी जगराज के ग्रूप में शामिल होकर मैंने उन सारे लोगों की तस्वीरे एक माइक्रोफिल्म के शकल में ले लिए है उन सबुतों को लेकर मैं हिंदुस्तान आ चुका हूँ कल ठीक चार बजे मैं आपको कंट्री क्लब में मिलूँगा ओम नमस शिवाई ओम नमस शिवाई ओम नमस शिवाई ओम नमस शिवाई गोरी अपने पापों का प्राश्चित नहीं करोगी शनी देवता बड़े दयालू है इनके सामने अपने सारे पाप स्विकार कर लो ये तुम्हें शमा कर देंगे लेकिन मैंने ऐसा कोई पाप नहीं किया है क्या तुमने डायना बनकर अक्बर और वीरो को नहीं फसाया आपको किसे मालूम कि अधासुसाफर किदर कुछ आता है हावदर साहिब वो वो क्या वो वो क्या अरे खाम रे ठाम तुझा आईला जब देखो तब भात आइच रहता है तेरे को तो ओलिम्पिक का रेस में भेजना पड़ेंगा रे आपका जाने धामालदार साहिब नहीं तो वो क्या वो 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 यह अबे अबे आपको तो तेरे को शोड़ रेगा लेकिन वो जो अधा भाई तेरे को निशोड़ने वालिया रे गोरी गोरी कौन है वो आदमी दिसने हमें पसाया गोरी प्लीज बोल बोल बहन बोल बड़ी मुस्किल से तो हार पास हम पहुच पाये हैं अब गोरी गोरी तुझे तेरे शनी बगवान की कसम बोल गोरी बोल को कहा चा परिए कांट्री क्लाब तेरा नाम ढूंगा तिल थाम ढूंगा तेरा नाम ढूंगा तिल थाम ढूंगा मैं एकरार करूंगा तुद्से प्यार करूंगा हलू हलू गाहे थाम ले तू दिल से काम ले तू हलू हलू तरवाहे थाम ले तू हलू हलू दिल से काम ले तू हलू हलू आखे चार कर तू हलू हलू मुझसे प्यार कर तू हलू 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 मैं प्यार का हूँ आशिक जलबो का हूँ पुझारी चाहो जिसे मैं दिल दू कर लो किसे सयारी इस पल तो मैं यह जानू तू ही लगे है प्यारी चाने चाने मन तू दिल की आरिजू है तू है मेरे मुहबद दिन तेरे एक पल भी मिलती नहीं है राहत धड़की तू मेरे दिल में धड़कन की क्या जरूरत जाने जाने बल तेरा नाम लूँगा दिल थाम लूँगा हलो हलो पांखे चार कर दो हलो हलो मुख्मे भ्यार कर दो हलो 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 मेरी खुशी का साहिन तेरी वफा की साहिन बाहूं से तेरी भड़कर मन्जिल न कोई भाई आखो में तेरी मैंने दोनों जहान पाई जाने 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 बुए मुझे पे यकीन इतना करती है क्यों तिवानी आवारा हूँ मैं बादल मौजों की हूरवानी जब तक हसी है मौसम है प्यार की कहानी जाने जाने मन तेरा ना मिलूंगी हलो हलो दिल ठा मिलूंगी हलो हलो आखे चार करती हलो हलो मैं मुझे प्यार करती हूँ है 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 खख धख खब है मशल से! हाँ रखो, रजाओ! रखो! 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 मैं कर रामसादे! मैं कर तो विंगा! कि अब बाभू बिने बाभू तुम हम अक्पर वो बीरू तुम प्योर बेगुना हो का और ये बात वो माइक्रो फिल्म सावित कर सकता जाओ उसा किसी भी कीमत पर हासिल कर रहता किस मुष्ड़घ़ लाओ किसी भी का और मिसकता प्रिय थाओ प्राओ श्योर प्रृबव प्रेपरन सेटा प्राइब पाल पर बस पस एक मिनर्ड ना इस आपड़ाद्र एच प्रद्भार्ण प्रणीश चुट्रे शूंड पार प्रणीश का जा वुद्ट प्रणीश है वाले का शुक्र है के गोली सीने पर न लगकर बाज़ उपर लगी है वरना जान का खत्रा हो सकता था अब आप आराम कीजिए थैंक यू डॉक्टर इस्पेक्टर सार इस्पेक्टर इस शेहर के सारे रास्ते ब्लॉक कर दो और हर गाड़ी की तलाशी लो कमिशनर साब के हत्यारे अभी तक इस शेहर को छोड़ कर बाहर नहीं गए होंगे कमिशनर साब को मार कर ये लोग इस शेहर में लो एंड और्डर की प्राबलम क्रियेट करना चाहते हैं जाओ मगर सार आपकी सिकरिटी मेरी चिंता मत करो मैं अपनी इफाज़त खुद कर लूँगा तुम जाओ ओ किसा और हाँ इस्पेक्टर मेरे बंगले पर भी सिकरियोटी बढ़ा दो ताकि वीरो और अक्बर मेरी बेटी को किड्नैप ना कर सके किसी ने सची कहा है कि जब चोर की मौत आती है तो वो पुलीस की तरफ हागता है किसी ने चलाकी करने की कोशिश की तो गोली मार दूगा है मगर स्पी साब हम तो यहां आपको यह देखने आये थे कि मैं जिन्दा हूँ या मर गया हूँ और अगर नहीं मरा तो मार दो हां ताके मेरी बेटी को फांस कर तुम दोनों मेरे ही बंगले पर एश कर चको अरे बीरू इस ससुरे पुलीस वाले का भेज़ा तो चोर से भी कटिया है सर हम तो यह कहने आये थे कि हम दोनों बेग उना है अच्छा तो यह बात तुम लोगों ने पहले क्यों नहीं बताई है ससुर जी सर आपने पहले कहने का मौका ही नहीं देए हाथ उपर हाथ उपर तुम लोगों ने मुझे भी क्या मेरी बेटी की तरह पागल समझ रखा है तोहार बेटी पागल है का यकीन कीजिए सर हम बेकसूर है हर मुझरम यही कहता है हम सबूत भी लाएं है सर यह यह रही माइक्रोफिल्म की ससुरी छोटी सी डिपिया मां देश के बड़े बड़े कंदार के फुटवा है हां इसे विने साब कमिश्र साब को देना चाहते थे अब असली मुझरम आपके हाथ में है अच्छा शाबाश हां आभी पता चल प्रोजेक्टर का फारें इंतजाम करो है यह सर इसका मतलब है विने को मेरे असली रूप का पता चल गया था अर आज हम लोग उनको भी पता चल गया अरे बीरू तू तो चोर था तो हार ससुर्तो महा चोर निकला रहे और वो भी वर्दी वाला खाबरदार अब तुम लोग यहां से बचकर नहीं जा सकते कि काश्मीर में होने वाले एलेक्शन को मैं रखवा दू वहां इलेक्शन इस बात के लिए हो कि काश्मीर इंदोस्तान के साथ रहना चाहते हैं कि नहीं और तुम यह भी चाहते हों कि विदेश जाकर अपनी सरकार की तरफ से अगर में पर दसकत कर दूँ अगर मैंने ऐसा किया तो इस देश का बच्चा-बच्चा मुझे गदार कहेगा लोग मुझे जिन्दा चला देंगे वर्शन से चीफ मिनिस्टर बनकर जो इज़त मैंने बनाया तुझे चीफ मिनिस्टर बनाने के लिए हमने बॉम ब्लास दंगे तक करवाए पर आज तू हमें अंखें दिखा रहा है जगराज यह मत भूल कि तू एक मुझरी में है और मैं चीफ मिनिस्टर और अगर मैं चाहूं तो तुझे हाजी की फाइल इस फाइल को तो मैंने अपने हाथों से चला दिया था हरामजादे मेरे साथ धोका मुझे मालूम था कुट्टा जब पागल हो जाता है तो अपने पालने वाले को ही काटता है इसलिए मैंने उसका इंतजाम पहले से ही कर रखा था चीव मिनस्टर साब टेररिस्टों से कैसे बात करनी है इस स्ट्रेटइजी पर डिसकशन करने के लिए हो मिनस्टर साब आपका इनतार कर एह यह मेरे मेरी फायल चाइए फायल तुम्हें जरूर मिलेगी लेकिन विदेश में हमारा आइग्रीमेंट साइन करने के बाद पकुर लो उन हरा हमजादों को पीछा करो पकुर लो ने रोको मैं बरबाद हो जाओंगा और तुम्हारा प्लान भी फेल हो जाएगा जगराज का प्लान कभी फेल नहीं होता झालब आद का हुआ प्लान अम्हार ए ए ए ए पर बाइब तुकर छोड़ कर नहीं जाए अगवराज अगर तुरुक्या ना तो यह दुलिया केंगी क्यों है केग ही दुना इपाउदको ते इस पाचानिती अभाचाने इड़ाए भीरूच भाघर हो पर भाउ तुष अमेरीका साव भाउ मार्भू तेको अभाट बड़ा हमीने तेरा तोस गह और वह भाइस गहां बोक्सिंग कुष्टी कराटे बहुत ही भयानक खेल है हाथ प्या तूट सकते हैं क्यों ना हम क्रिकेट का खेल खेल है गुड आइडिया वेरी गुड आइडिया इस खेल के अंदर कोई खत्रा भी नहीं बड़ा असान सा गेम है हमारे आदमियों के साथ तुम अपनी पैटिंग तो कर चुके हो अब जरा विल्डिंग भी कर लो चला क्रिकेट खेलते हैं प्रुम अपने विल्डिंग मु दड़िया उविल्या विल्डिंग प्रुम पर तुम एक टोग साला कि तुम यहांू खेलो बड़ा कि अन्मियों रखेल ओुम अर और फेल्डिंग कर रचेंग प्रुम अवर दिभर प्रहुम्टर प्रहुम्टर झाल युझ झाल काववा, बजंगी, दादा, हम पूछत्त काववा? काной मुछत्त का प्राइ ... एक ही छट के नीचे प्यार का मंदिर और मस्जिद बनाने वाले देख देख अपने भाई का अंजम अगर फाइल लेकर एरपोर्ट नहीं पहुंचा तो इंसानियत की छट के नीचे नफरत के बारूद का वो धामा का करूँगा के पूरा मुल्क का बुठेगा ग्राज सदियों पहले इमाम हुसेन इमान की रहा पर कुर्पानी दी थी और आज हमरे नन्ने हुसेन ने प्यार की रहा पर अपनी चान दे दी हमें कसम है इस हुसेन की जब तक भाई भाई को चुदा करने वाले तो हार जैसे देश के गद्दार को मिटा नहीं दूगा तब तक रोटी का हर निवाला हमें हराम है बंदो इसको एए खोलो इसे इतना रुपया इतना रुपया तो अगर्मेंट के पास भी नहीं होगा अगर्मा तुने अपनी वर्ती बेच कर आमको खरीद लिया है जितना रुपया अपनी जेबों में भड़ सकता है अच्छा यह साले बैमान सरकारी दर्जी कपड़ा भिखा जाते इतनी छोटी छोटी जेबे बनाते अरे साले तेरा बस चले ना तो तू अपनी बेटी के कपड़े उतर वाके उसकी भी जेबे बनवाले शवान बहुत चलती है तेरी बोल ले जितना बोलना है पहले मैं इस से पूरा बैक तेरा है उठाले पूरा बैक लेकर मुझे तो इतना ही बस पर्मा इस पेचारे ने तो पापू की खादी बेच दी क्या उसकी कीमत एक बैक भी नहीं आई मुझे यह पैसे नहीं चाहिए फाइल चाहिए फाइल वैसे भी इन दिनों सी बी आई और इंकम टेक्स इतने सारे पैसे रखूंगा कहां वहीं जाए इस देश के बड़े-बड़े स्मगलर्स किलर्स और तेरे जैसे निताओं ने रखें और वो सारा रुपया हिंदूस्तान आ जाए तो हिंदूस्तान दुनिया का सबसे अमीर मुल्क हो जाए लेकिन वर्मा और महाधेव जैसे महान इंसानों के होते हुए मोह देन बहा कभी नहीं आसकता और भोगा वदिन जरूर आएगा और जरूर आएगा गोगा बद्र लूट चुकियां तुम लोग इस देश को चंता के गुष्से का चौला मुख्याब भट नहीं वाला है जिसके लावे में तुम जैसे गत्तारों का नमा निशान तक मिख जाएगा साला करता चोड जगराच आई देश वक्तों की तरह बाते कर रहा है अगर उस मुस्लमान का भी दिमाग खराब हो गया और मेरी फाइल लेकर नहीं है तो आएगा जरूर आएगा क्योंकि एक फाइल के लिए वो अपने दोस्त और महबूबा की जान तो नहीं कवा सकता नहीं जगराच वो फाइल लेकर नहीं वो तेरी मौत लेकर आएगा उस तरह सारे रिस्तों को देश के नाम कुर्बान कर दिया है जगराच और जब एक मुसलमान के दिल में कुर्बानी का ज़्जबा जागता है ना जगराच तो उसका फॉलादी सीना दुश्मनों के देश के हिंदू मुसल्मानों को भाई भाई की तरह नहीं रहने दूगा हमसादे हिंदू के मुसल्मान की तारीफ करता है सर है हिमाले जिसका दिल कंगा कि धारा है वो देश तुम्हारा है वो देश हमारा है आँखे जिसकी मंदिर मस्जिद तिल कुर्बारा है आँखे जिसकी मंदिर मस्जिद तिल कुर्बारा है वो देश तुम्हारा है वो देश हमारा है आँखे जिसकी मंदिर मस्जिद तिल कुर्बारा है आँखे जिसकी मंदिर मस्जिद तिल कुर्बारा है वो देश तुम्हारा है वो देश हमारा है आँखे जिसकी मंदिर मस्जिद तिल कुर्बारा है नफरत की आग से अब ये देश मत जलाओ गत्तार आंधियों से इस देश को बचाओ जो बाटती है हमको दिवार वो गिराओ ख्वाजा के दल से उठो काशी से उठके आओ रामायन की अथा है इसकी मर्यादा का दर्पन इसा की सूरी है इसकी मानवता का दर्शन नूर मुहम्मद से है रोशन इनके घर का आगन उठो हमारी धरती ने फिर हमें पुकारा है वो तेश तुम्हारा है वो तेश हमारा है आँखे जिसकी मंदिर मस्जिद दिल गुर द्वारा है वो तेश तुम्हारा है वो तेश हमारा है हाथों में हाथ थामो फिर दिल से दिल मिलाओ भारत पुकारता है अपने कदम बढ़ाओ तकराओ सालिमों से अपना वचन निभाओ फिर राम बन के आओ रावन का सर जुकाओ रुख है इसका ताच में है सा सच है गोतन जैसा देस दिल का रिष्टा इसका पावन संगर जैसा हो खुशी है इसकी दीवाली सी गम है मुहरम जैसा जहां अहिनसा से हिनसा का हो जहां अहिनसा से हिनसा का साहस हारा है वो देश तुम्हारा है वो देश हमारा है वो देश हमारा है कर ला कि और लीज़ी करे दो रावां भां पूह से ला घागले, भा कुंध o का बहा हम सोली की लुँन लिंव मत ईफ़ती हैं। तरूला मोर मुलच के लुच जन कब वेट खा रहां। कि अब अधिर देश का हर नौचवान तुम दोनों की तरह ठान ले तश्देश से परकिछ जमीन से गठारों का नाम निशान मिचाएगा जाओ उन गठारों को छोड़ो माओ हुप अप अपपर इलो बगपर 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 अफ बगपर प्रफ़ अपपर हुप इलो बगपर कि आप गोग जरुआ कि अ फॉर्थ कि अफॉर्ड़ कि अफ्वर आपकब! आमें भई! चल दिया फिर चल दि प्रॉज जिस अलोग, और देस्ट लगरा, और देस्ट लुट्छ मृ 1 जु नुsmाट में कर दोOTHER 2 1 मृ 2 कर दो भीर के उता बूलाओ को युमे का खू पिर बहले कि उना त 신ुए खूजे 3 कि खूब चुब हो बुद्प से वoncéशन Sow disorders झाल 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 झाल